गाइस रिकॉर्ड्स को इंसर्ट करना एक ऐसी चीज़ है जो कि शायद आप लोग जिसका बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे होंगे, क्योंकि अगर आप लोगों को याद हो तो हम लोगों ने ऐप बनाई थी एक PHP ऐप, जिसमें हम लोगों ने क्या किया था कि एक फॉर्म बनाया था, फॉर्म्स ट्यूटोरियल अगर आपको याद हो तो हमने उसमें क्या किया था कि हमने एक फॉर्म बनाया था, हम फॉर्म को सबमिट कर रहे थे, हमने बूटस्ट्रैप का इस्तेमाल किया था। जब हमने फॉर्म को सबमिट किया था, वहीं के वहीं वो आया था उसी पेज पर, तब क्या हुआ था, हम कहीं डेटा सेव नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि तब तक हमने सीखा ही नहीं था कि क्या होता है MySQL database, क्या होता है हमारा RDBMS, कहाँ पर फाइल को, फाइल सिस्टम में कोई भी डेटा किसी भी तरह से कैसे सेव करते हैं, ऐसा हमें कुछ मालूम ही नहीं था। लेकिन अब, लेकिन अब, लेकिन अब हमें मालूम है कि हम डेटाबेस में स्टोर कर सकते हैं, डेटा को इंसर्ट कर सकते हैं, क्योंकि हमने डेटाबेस बना लिया है, हमने डेटाबेस को कनेक्ट कर लिया है, हमने डेटाबेस में सीक्वल क्वेरी रन कर ली, एक बार नहीं दो दो बार हमने रन कर ली। एक बार तो हमने क्रिएट डीबी वाली सीक्वल क्वेरी रन करी, उसके बाद हम लोगों ने क्रिएट टेबल वाली सीक्वल क्वेरी रन करी, और अब टाइम आ चुका है क्रिएट नहीं इंसर्ट डेटा वाली क्वेरी को रन करने का। तो चलो अब इंसर्ट करने वाली क्वेरी को रन करते हैं, लेकिन क्वेरी को रन करने से पहले क्वेरी का होना ज़रूरी है। क्वेरी के रन होने से पहले क्वेरी का होना ज़रूरी है। और क्वेरी कहाँ से आएगी? क्वेरी आएगी डी डी बी हैरी में से। मैं जब PHP ट्रिप वाला जो ये है इसको मैं यहाँ पर एक डेटा इंसर्ट करूँगा, इंसर्ट पे क्लिक करूँगा। जैसे मान लो मैंने लिखा वन, नेम में मैंने लिख दिया दिस, नेम में हैरी लिख देते हैं यार, दिस लिखने की क्या ज़रूरत है। डेस्टिनेशन मान लो कहाँ चलना है, ऑस्ट्रेलिया, डेस्टिनेशन चाइना, चाइना, ठीक है, डेस्टिनेशन चाइना, गो कर दिया मैंने यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर देखो insert into PHP trip, serial number, name, destination, values में ये तीन चीज़ें इंसर्ट करी, ये मुझे मिल गई है क्वेरी। तो मेरी जो क्वेरी है वो यहाँ पर आ चुकी है और मैंने ये क्वेरी कॉपी कर ली है अभी। अब मैं अगर आप लोगों को ब्राउज पे दिखाऊँ तो देखो वन, हैरी और चाइना यहाँ पर आ गया है, ठीक है। अब अगर मैं वापस से सीक्वल में जाऊँ और देखो नीचे भी यहाँ पर आता जाएगा, ठीक है, तो नीचे भी यहाँ पर आता जाएगा, जैसे जैसे आप लोग यहाँ पर इंसर्ट करते जाओगे, जो जो काम करते जाओगे, वो क्वेरी नीचे भी आपकी अपडेट होती जाएगी। अभी बंद कर देता हूँ शातिर कंसोल को। तो अगर मैं मान लो ये ना लगाऊँ, मैंने वन हटाया यहाँ से और सीरियल नंबर भी हटा रहा हूँ, थोड़ा छोटा दिख रहा है, थोड़ा बियर करो आप लोग, मैं या फिर जूम कर लेता हूँ यार, मैं ही बियर कर लेता हूँ जूम करके, मैं जूम करना नहीं चाह रहा था वैसे। अब मान लो इसको मैं रोहन कर देता हूँ, सिटी का नाम भी मैं चेंज कर देता हूँ, ठीक है। और मैंने यहाँ पर इसको मैं जूम आउट करता हूँ और मैं जैसे ही यहाँ पर गो करूँगा, जैसे ऐड कर देता हूँ, मैं गो करूँगा जैसे ही, आप लोग देखो यहाँ पर नंबर टू ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ गया है, ठीक है, टू यहाँ पर ऑटोमेटिकली आ गया है। तो इसलिए मेरी जो क्वेरी है वो ये है, मैं इस क्वेरी को कॉपी करूँगा, ठीक है। और उससे पहले मैं एक नई फाइल बनाऊंगा बाय the way, twenty seven underscore क्या बनाऊंगा, insert data dot P H P ये बनाऊंगा मैं। और यहाँ पर एक काम करते हैं PHP, और यहाँ पर मैं जल्दी से पहले चुपके से क्या करता हूँ, बिना किसी को इन्फॉर्म किए चुपके से यहाँ पर ये डाल लेता हूँ, किसी को बताना मत कि मैंने कॉपी किया यहाँ से कंसोल से, कोई पूछे तो कहना याद, याद है हमको, ठीक है। तो यहाँ पर कंसोल में मैंने इसको यहाँ से कॉपी किया है और आप लोग इसको प्राउडली कॉपी करो यार, ऐसी कोई बात नहीं है। कॉपी करके SQL is equal to insert into trip ये चीज़ मैं ले आया हूँ। अब देखो जो सीक्वल सिंटैक्स होता है वो अलग-अलग तरह के डेटाबेसेस के लिए कभी-कभी डिफरेंट भी होता है, ठीक है। तो इसलिए आप लोग को यहीं से लाना ज़रूरी है और बिल्कुल भी इसको रटने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने अभी इसको हार्ड कोड कर दिया है यहाँ पर। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, देखो कि आप लोग देखते जाओ, मैंने यहाँ पर सबसे पहले तो डेटाबेस से कनेक्ट किया था और अपना डीबी हैरी वाला जो हमारा डेटाबेस है वो चुना था, कनेक्टिंग टू द डेटाबेस ये है। फिर यहाँ पर क्रिएट अ कनेक्शन और डाई इफ कनेक्शन, मैं इनफैक्ट एक काम करता हूँ इन दोनों को मिला ही देता हूँ, ठीक है। और ये करने के बाद मैं क्या करूँगा, create a table in DB तो नहीं करना है, हाँ लेकिन सीक्वल क्वेरी रन करना है, ठीक है। तो यहाँ पर सीक्वल क्वेरी रन करने से पहले सीक्वल क्वेरी होना ज़रूरी है, ठीक है। तो यहाँ पर SQL query to be executed लिख देते हैं यहाँ पर, ठीक है। अभी यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैंने यहाँ पर PHP ट्रिप किया, नेम डेस्टिनेशन ये किया, और यहाँ पर check for table creation success जहाँ पर मैंने लिखा था, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ add a new trip to the to the trip table in the database, ठीक है। यहाँ पर मैंने add a new trip to the trip table in the database कर दिया। अब ये करने के बाद मैं यहाँ पर लिखूंगा record has been inserted successfully, inserted successfully, ठीक है। अगर गलत हो स्पेलिंग तो ठीक कर लेना, ठीक है। Record was not inserted successfully because of this error, बिल्कुल वैसे ही मैंने किया जैसे मैंने पहले किया था, ठीक है। तो यहाँ पर क्या किया हमने, जो हमारी सीक्वल क्वेरी है इस बार वो है डेटाबेस में इंसर्ट करने वाली सीक्वल क्वेरी। जो आप ये लाइन नंबर 20 देख रहे हो ना अपनी स्क्रीन पर, वो क्या है, वो कह रहा है इंसर्ट कर दो PHP ट्रिप वाली टेबल में। कौन से डेटाबेस की, इस वाले डेटाबेस की, यहाँ पर मैंने स्पेसिफाई किया है। और नेम और डेस्टिनेशन में क्या कर दो, वैल्यूज रोहन और ये कर दो, ठीक है। अब मैं सेव करूँगा इसको। अब मैं ये करने के बाद क्या करूँगा कि इन वैल्यूज़ को चेंज करूँगा।
अब मैं यहाँ पर शुभम और यूपी कर देता हूँ। अब शुभम जो है यूपी की ट्रिप करना चाहता है, इनफैक्ट इसको बिहार अगर कर दें तो और अच्छा रहेगा, क्योंकि शायद शुभम शुभम मान लेते हैं राजस्थान में रहता है और वो जाना चाहता है बिहार, यूपी, ये सारी जगहें देख कर आना चाहता है, ठीक है। तो ये किया मैंने, सेव किया इसको, और अभी अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं तो ये देखो वन और टू है यहाँ पर, सिर्फ वन और टू है। इसको मैं रिलोड करूँगा, रिलोड करने की ज़रूरत नहीं है मुझे, पहले index of C W H P H P में आकर ही जो इंसर्ट डेटा वाली फाइल है इसको खोलना पड़ेगा। खोला मैंने इसको, ओ गेम ओवर, ये तो एरर हो गया 23 लाइन नंबर पे, ये क्या हुआ? ओ तो मैंने इसको कभी एग्जीक्यूट ही नहीं किया था, तो भाई इसको एग्जीक्यूट करना पड़ता है पहले। ताऊ जी यहाँ पर ये भी एग्जीक्यूट करना पड़ेगा आपको, तब जाके आपको यहाँ पर कुछ मिलेगा, ठीक है। तो इसको मैं रिलोड करूँगा और record has been inserted successfully, yes. और ये देखो, ये झूठ नहीं बोल रहा है, ये सच बोल रहा है, रिकॉर्ड हो गया इंसर्ट सच में, ठीक है। अगर मैं इसको वापस से रिलोड करूँ तो क्या डुप्लीकेट रिकॉर्ड इंसर्ट होगा या नहीं होगा, जल्दी से कमेंट करके बताओ सब लोग। ये रही सीक्वल क्वेरी, लो देख लो, सबको करना है कमेंट नीचे, और कोई और, और कोई मना नहीं करेगा, कमेंट करेंगे सब लोग, मुझे सबका कमेंट चाहिए। अगर आप इस कोर्स का हिस्सा हैं तो आप कमेंट करो। मैं रुक रहा हूँ आप लोगों के लिए, बताओ ये क्वेरी है, ये कोड है, अभी तक आपको आइडिया लग गया होगा। अगर मैं इसको रिलोड करूँगा तो डुप्लीकेट इंसर्ट होगा डेटा या फिर ये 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 चीज़ रन होगी। मैं रुका हुआ हूँ, जल्दी से आप लोग कमेंट करो। ओके, तो मैं इसका आंसर दे देता हूँ। इस सवाल का जवाब है कि हाँ हो जाएगा। देखो मैं इसको रिलोड करूँगा और यहाँ पर देखो डुप्लीकेट डेटा इंसर्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो सीरियल नंबर है उसको मैंने ढीला छोड़ दिया है, यानी कि उसकी मैंने ढील दे दी है। मैंने कहा सीरियल नंबर तो ऑटोमेटिकली आ जाए। अब मैं नेम को डुप्लीकेट कर सकता हूँ, डेस्टिनेशन को डुप्लीकेट कर सकता हूँ। ऐसा कोई कंस्ट्रेंट मैंने लगाया नहीं है यहाँ पर, ऐसी मैंने कोई बात बोली नहीं है कि डुप्लीकेट डेटा इंसर्ट नहीं हो सकता। क्या चीज़ डुप्लीकेट इंसर्ट नहीं हो सकती? प्राइमरी की। और प्राइमरी की क्या है यहाँ पर? सीरियल नंबर। और वो मैंने ऑटोमेटिक कर रखी है, ऑटो इंक्रीमेंट पे लगा रखी है। तो यहाँ पर तो मैं सीरियल नंबर पास ही नहीं कर रहा हूँ। अगर मैं यहाँ पर सीरियल नंबर पास कर रहा होता लाइन नंबर ट्वेंटी में, तब आप कह सकते थे कि हैरी भाई यहाँ पर जो सीरियल नंबर है वो आपने तीन पास किया हुआ है, वापस से तीन सीरियल नंबर का रिकॉर्ड नहीं बन सकता। लेकिन अभी आप नहीं बोल सकते कुछ। क्यों? क्योंकि नेम में शुभम है, डेस्टिनेशन में बिहार है, और ये मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है कि मैं सीक्वल डेटाबेस के अंदर जहाँ पर कोई कंसर्न नहीं है वहाँ जितना मन चाहे डेटा जो है इंसर्ट करूँ, एज लॉन्ग एज डेटाबेस मेरा है और कंप्यूटर मेरा है और सब कुछ मेरा है। और मैं, मैंने ये जो डेटाबेस बनाया है वो किसी चोरी के कंप्यूटर पर नहीं बनाया है, ठीक है। सो ये था हमारा, इसको मैं रिलोड करूँ तो देखो जैसे जैसे मैं रिलोड करता जाऊँगा वैसे वैसे शुभम बिहार, शुभम बिहार, शुभम बिहार आता जाएगा।
लेकिन this is not what we want, हमें ये नहीं चाहिए। हम चाहते हैं कि एक वेरिएबल यहाँ पर आए, नेम के अंदर, डेस्टिनेशन के अंदर भी वेरिएबल आए। नेम के अंदर अगर वेरिएबल आएगा और डेस्टिनेशन के अंदर भी नेम अगर एक वेरिएबल हो, आई मीन टू से कि नेम इज इक्वल टू करके मैं एक वेरिएबल बनाऊंगा, डेस्टिनेशन इज इक्वल टू करके वेरिएबल बनाऊंगा। कंफ्यूज हो गए हो तो चलो कोड में चलो, वहाँ पर करके दिखाता हूँ सीधे मैं क्या कह रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ कि ये भी एक वेरिएबल हो, ये भी एक वेरिएबल हो, जो कि शायद मेरे फॉर्म से आएगा जब मैं पोस्ट रिक्वेस्ट मारूंगा तब। क्योंकि याद है ना हमने ये फॉर्म बनाया था जहाँ पर पोस्ट रिक्वेस्ट हमने भेजी थी, वहाँ पर हम फंस गए थे, हमने कहा था कि यार कैसे सबमिट करें इस फॉर्म को। तो वो चीज़ जो है अब यहाँ पर आ, हमें नहीं परेशान करेगी, ठीक है। तो चलो एक काम करते हैं, यहाँ पर एक, एक नहीं दो वेरिएबल्स बनाते हैं। एक तो बनाएंगे डॉलर नेम और एक बनाएंगे डॉलर डेस्टिनेशन, और इस पर कुछ भी डाल देते हैं। इसमें मैं रशिया डाल रहा हूँ और नेम में मैं डाल रहा हूँ क्या, नेम में कुछ भी डाल देते हैं, नेम में विक्रांत डाल देते हैं, ठीक है, विक्रांत और रशिया। और यहाँ पर भी मैं वही करूँगा, लिख दूंगा डॉलर नेम और डॉलर डेस्टिनेशन कर दूंगा यहाँ पर, ठीक है, नेम और डेस्टिनेशन। चलो बढ़िया। अब क्या करते हैं कि रिलोड करता हूँ इसको, और ये देखो यहाँ पर विक्रांत और रशिया आया, यानी कि इसने ये वेरिएबल्स यहाँ पर इंसर्ट करके क्वेरी को रन कर दिया। सो इस तरह से जो है आप लोग वेरिएबल्स यूज़ कर सकते हो to be inserted into the table, ठीक है। तो ये दोनों वेरिएबल्स मुझे इंसर्ट कराने थे नेम और डेस्टिनेशन की जगह, जो कि मैंने करा दिया। अब इनका नाम ज़रूरी नहीं है नेम और डेस्टिनेशन ही हो, कुछ भी हो सकता है। यहाँ पर नेम और डेस्ट है, देखो यहाँ पर डेस्टिनेशन है, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ये जो वेरिएबल का नाम है नेम, ये यहाँ पर होना चाहिए, डेस्टिनेशन ये और ये यहाँ पर होने चाहिए सेम। टेबल में क्या है नाम, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। ये चीज़ नेम डेस्टिनेशन ये टेबल से आ रही है, ये टेबल के कॉलम्स के नाम है, और ये वाले मेरे ये वेरिएबल्स के नाम है। आई होप कि आप समझ गए होंगे। सो गाइस ये था इंसर्टिंग रिकॉर्ड। अब हमारे पास इनफैक्ट बहुत सारी पावर आ गई है, क्योंकि अब हम इंसर्ट कर सकते हैं भाई टेबल के अंदर। टेबल के अंदर इंसर्ट करना सबसे बड़ी पावर है मेरे हिसाब से सीक्वल में, क्योंकि सबसे ज़्यादा आप यूज़ करेंगे उस चीज़ को। जब भी आप कोई फॉर्म सबमिट करवा रहे हैं या फिर कोई भी एक लॉगिन सिस्टम वगैरह भी बना रहे हैं, तो वो सब आप लोगों को बनाने के लिए इंसर्शन तो पड़ेगा ही ज़रूरी, ठीक है। बाकी ऑपरेशन भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन इंसर्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्रिएट टेबल, क्रिएट डेटाबेस, ये सब का सब तो बोनस था, लेकिन यहाँ पर अभी हमने एक बहुत ही बड़ा ऑपरेशन पूरा कर लिया, जो कि है insert data into the database. So guys अगर ये playlist आपने एक्सेस नहीं करी है तो आप प्लीज़ इसको एक्सेस करें, यहाँ क्लिक करके बुकमार्क करें इसको, और यहाँ क्लिक करके इसको सेव करें। उसी के साथ साथ अगर आपने वीडियो लाइक नहीं किया तो काइंडली कर दो, इससे पता चलता है यूट्यूब को कि ये वीडियो अच्छा है, और उसी के साथ साथ मुझे बहुत अच्छा लगेगा जब आप लोग लाइक करेंगे वीडियो को। और अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video, and I will see you next time.